Hello friends, I welcome all the wonderful people who are watching this demo video. आप में से बहुत सारे लोग मुझे ऑलरेडी जानते होंगे और उनसे भी बहुत सारे लोग मुझे नहीं जानते होंगे। तो इससे पहले कि हम इस demo लेक्चर को स्टार्ट करें, मैं एक ब्रीफ introduction देना चाहता हूं अपने बारे में। दोस्तों, मेरा नाम simranjeet singh है और मैं institute of company secretaries of India का एक Associate मेंबर हूं। 2010 में मैंने CS क्वालिफाई किया। इसके साथ-साथ मैंने Commerce में और law में ग्रेजुएशन किया है Delhi University से और पोस्ट ग्रेजुएशन किया है Commerce में और law में। इसके साथ-साथ मैं law, law में PhD भी परस्यू कर रहा हूं प्रेजेंटली और पिछले 11 सालों से मुझे टीचिंग एक्सपीरियंस है। बहुत बड़े-बड़े institutes, colleges में I have been as a visiting faculty. Institute of company secretaries of India, institute of cost and management accountant of India, IP university और Delhi University के भी बहुत सारे colleges में एज अ Visiting faculty मैंने पढ़ाया है। इसके साथ-साथ मैंने बहुत सारे motivational seminars लिए हैं, स्टूडेंट्स को मोटिवेट किया है school लेवल पर, colleges लेवल पर, टीचर्स के seminars कंडक्ट किए हैं स्कूल्स लेवल पर, colleges लेवल पर, और law और Commerce से रिलेटेड तो बहुत सारे seminars रोजमर्रा पे हमारे होते ही रहते हैं। कोरोना वायरस की वजह से अब हम ये seminars को वेबिनार्स में कन्वर्ट कर दिया है। अब हम ऑनलाइन, अ, ये seminars कंडक्ट करते हैं और मैंने एक यूनिक teaching style डेवलप किया है जिसके लिए मुझे कई बार, अ, अवार्ड भी मिला है एज अ best faculty. तो ये एक ब्रीफ introduction मेरे बारे में। आइए जी, अब एक बार जरा सब्जेक्ट का भी introduction ले लेते हैं। बेटा, ये demo लेक्चर है company law CS executive module 1 paper 2 के लिए और इस पेपर को हम दो तरीके से आपके सामने लेकर आएंगे। एक हमारी लाइव सेशंस होंगे ऑनलाइन और एक हमारे रिकॉर्डेड सेशंस होंगे। आपको जिस मोड में भी पसंद आए, क्योंकि लाइव मोड में ये, आ, एक कह सकते हैं कि एडवांटेज है कि, आ, आप teacher के साथ इंटरैक्ट कर सकते हैं, teacher के साथ, आ, बातचीत कर सकते हैं। नो डाउट रिकॉर्डेड में भी हम आपको, अ, नंबर प्रोवाइड करेंगे so that you can ask your queries later on, but, uh, उसमें थोड़ा सा डिले हो जाता है क्वेरी पूछने में। लाइव सेशन में आप फेस टू फेस teacher को क्वेरीज पूछ सकते हैं। तो हम दोनों सेशंस में, अ, अवेलेबल हैं, लाइव में भी हैं, रिकॉर्डेड में भी हैं। अ, company law के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है, आइए एक बार जरा इसको भी जान लेते हैं। बेसिकली अगर हम बात करें बेटा, ये जो company law का आपका जो सब्जेक्ट है इसको 100 मार्क्स में बेटा बाइफर्केट किया हुआ है, जिसमें आपको पार्ट 1 है that is company law principles and concepts, ये 50 मार्क्स का बेटा पार्ट है आपका।
और दूसरी बात करें तो पार्ट 2 आपका company एडमिनिस्ट्रेशन एंड मीटिंग्स, ये 40 मार्क्स का पार्ट है। और एक और बड़ा अच्छा पार्ट इन्होंने इंक्लूड किया part 3, that is company secretary as a profession, 10 marks का बेटा ये पार्ट है। इससे पहले ये company secretary as a profession कहीं पर भी आपको अलग से पढ़ाया नहीं जाता था। हाँ, foundation लेवल पर रोल ऑफ company सेक्रेटरी बहुत छोटा सा चैप्टर था जो स्टूडेंट को पढ़ाया जाता था, लेकिन बहुत डिटेल पढ़ाया नहीं जाता था। तो अब इन्होंने बहुत अच्छा किया कि न्यू कोर्स के अंदर इसको 10 मार्क्स का डेडिकेटेडली, ताकि स्टूडेंट इसको पढ़े। और इसके अंदर बहुत अच्छी चीजें हैं जो आपको, अ, अकेडमिकली तो हेल्प करेंगी ही करेंगी, आपको प्रैक्टिकली भी हेल्प करेंगी। तो हम इनको, इसको भी पढ़ेंगे। एक बार जरा जान लेते हैं कि इस-, इसमें हमें क्या-क्या पढ़ना है। जैसे हम पार्ट 1 की बात करते हैं, company law principles and concept, ये 50 मार्क्स का है बेटा। इसके अंदर आपके बहुत सारे चैप्टर्स हैं, जैसे introduction टू company law, फिर आपका share and share capital, members and share holders, debt instrument, charges, distribution of profit, corporate social responsibility, audit and auditors, transparency and disclosure, intercorporate loan, registers and record, corporate reorganisation, MC21 and global trends and developments. ये बहुत छोटे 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 चैप्टर्स हैं, लेकिन बहुत सारे चैप्टर्स हैं 50 मार्क्स के अंदर, और एक बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, बहुत अच्छा पार्ट है। इसके बाद हमारा बेटा आता है पार्ट 2, जिसके अंदर हमारा company administration and meeting 40 marks का है। इसके अंदर ज्यादा नहीं है, अ, board constitution and its power है, डायरेक्टर्स है, केएमपी एंड द रेम्यूनरेशन है, meeting of board and committees है, जनरल मीटिंग है एंड वर्चुअल मीटिंग है। तो इसके अंदर चैप्टर्स कम है, लेकिन हर चैप्टर अपने आप में बहुत बड़ी वेटेज रखता है। मैं ओल्ड कोर्स की अगर बात करूं बेटा, तो ओल्ड कोर्स के अंदर एक बहुत प्रॉब्लमेटिक बात यह थी कि ओल्ड कोर्स के अंदर डायरेक्टर्स और, अ, मीटिंग्स वाले चैप्टर्स तो थे, लेकिन डेडिकेटेडली ऐसे 40 मार्क्स का नहीं था। कभी क्वेश्चंस आ जाते थे, कभी क्वेश्चंस नहीं आ जाते थे। तो डायरेक्टर और, और जनरल मीटिंग ये अपने आप में इतने बड़े चैप्टर्स हैं, स्टूडेंट इतनी मेहनत भी डालता था और उसके बावजूद भी कई बार क्वेश्चन नहीं आते थे, तो बड़ी निराशा होती थी। लेकिन अब इन्होंने इसको 40 मार्क्स में बाइफ-, डा-, कह सकते हैं बाइफर्केट कर दिया है। डेडिकेटेडली 40 मार्क्स इसके लिए रख दिए हैं कि आपको इसमें से पूछा जाएगा ही जाएगा 40 मार्क्स का। तो अब हमें पढ़ते पढ़ते एक थोड़ी सेटिस्फेक्शन भी होती है कि चलो हम 40 मार्क्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और, अ, हम भी अच्छे से पढ़ाते हैं और बच्चे भी बड़े शौक से उसको पढ़ते हैं। और फिर फाइनली मैंने आपको जैसे बताया part 3 company secretary as a profession, ये 10 मार्क्स का है, उसमें बहुत छोटे छोटे 3 चैप्टर्स हैं आपका। Legal framework governing company secretaries, uh, secretarial board, uh, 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 secretarial standard board और मेगा फर्म्स, बेटा ये 3 चैप्टर्स हैं। और इस तरीके से बेटा ये company law का आपका जो पूरा का पूरा सिलेबस है ये आपका बाइफर्केट है। एक छोटी सी चर्चा मैं इसमें और भी करूंगा कि सर हमें इसमें पढ़ना क्या है बाय द वे। तो company law के अंदर देखो Law एक बहुत, अ, वाइडर टर्म है अगर मैं बोलूं तो इसमें बहुत सारी चीजें इंक्लूड हो जाती हैं, जैसे companies act इसमें हमें पढ़ना पड़ेगा, इसमें हमें companies, अ, के अंदर जो सर्कुलर आते हैं companies, companies act के अंदर वो पढ़ने पड़ेंगे, जो notification central government time to time issue करता है वो भी हमें इसमें रीड करनी पड़ेंगी, ऑर्डर्स जो आते हैं वो भी हमें इस-, इसमें पढ़ने पड़ेंगे, रूल्स पढ़ने पड़ेंगे जो companies act के अंदर जो, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने बनाए हैं, और फाइनली हमें कुछ ई फॉर्म्स हैं वो भी हमें पढ़ने भी पड़ेंगे और उनको याद भी करना पड़ेगा। तो जब मैं बोलता हूं company law तो उसमें हमें सिर्फ act नहीं पढ़ना, उसके अंदर हमें बहुत सारी चीजें पढ़नी है। जैसे मुझे companies act, companies circular, companies regulation, companies notification, companies rules and e forms, ये सब कुछ हमें इसके अंदर पढ़ना है। सर अगर मैं company law सब्जेक्ट की बात करूं तो company law सब्जेक्ट को भी हमने कई पार्ट्स में बाइफर्केट किया। देखो इसमें एक पार्ट तो है प्रोविजन वाला पार्ट जो हमें पढ़ना पड़ेगा, जिसमें मुझे company law के प्रोविजन पढ़ने पड़ेंगे, रूल्स पढ़ने पड़ेंगे, सर्कुलर्स और नोटिफिकेशंस पढ़नी पड़ेंगी। ये एक प्रोविजनल पार्ट है बेटा। लेकिन आपके इसी company law वाले सब्जेक्ट में बेटा एक प्रोसीजरल पार्ट भी है जिसमें आपको प्रोसीजर्स पढ़ने पड़ेंगे। प्रोसीजर्स में क्या है, हर चीज को हम बड़े सिस्टमैटिकली पढ़ेंगे, सीक्वेंस में पढ़ेंगे और उसके प्रोसीजर्स भी हमें लर्न करने हैं। इस बार पेपर में आपको प्रोसीजर्स भी बहुत अच्छे से पूछे जा सकते हैं। फिर हमें केस Laws भी पढ़ने पड़ेंगे इसके साथ साथ और उनके नाम भी याद करने पड़ेंगे। वो हम सब कुछ करेंगे, बहुत अच्छे से करेंगे। और साथ में हमें इसमें कुछ ड्राफ्टिंग पार्ट भी पढ़ना पड़ेगा। ड्राफ्टिंग पार्ट का मतलब मुझे इसमें नोटिसेस ड्राफ्ट करने पड़ेंगे, मुझे इसमें आ, आ, कह सकते हैं आ, कुछ रेजोल्यूशन ड्राफ्ट करने पड़ेंगे, मुझे मिनट्स कैसे बनाने हैं वो मुझे आना चाहिए, बोर्ड मीटिंग के मिनट्स कैसे बनाने हैं वो मुझे आना चाहिए, जो पब्लिक नोटिसेस हम सर्व करते हैं, एडवर्टीजमेंट्स वगैरह देते हैं, उसके भी हमें चर्चा इसमें हम करेंगे। तो एक बहुत डिटेल इसके अंदर हम बात करेंगे। और फाइनली कुछ रजिस्टर्स और रिकॉर्ड्स की भी इसके अंदर चर्चा हमें डिटेल में करनी पड़ेगी। तो हमें सिर्फ और सिर्फ प्रोविजन नहीं पढ़ना company law के अंदर, हमें प्रोसीजर्स भी पढ़ने हैं, हमें केस Laws भी पढ़ना है, हमें ड्राफ्टिंग पोर्शन भी पढ़ना है और हमें रजिस्टर्स एंड रिकॉर्ड्स को भी ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए चलना है। तो ये तो बेटा एक कह सकते हैं कि आपका introduction हुआ company law का। बेटा इसी के साथ साथ सेटिंग अप का भी एक छोटा सा पार्ट है जिसमें company law इंक्लूड होता है। जैसे अगर मैं आपसे बात करूं company law की, तो कुछ चैप्टर्स आपको पता ही होगा, एक नया इन्होंने सब्जेक्ट न्यू कोर्स में इन्होंने डाला है, that is setting up of business entities and closure. इसके अंदर क्या है, company law का इनिशियल पार्ट उसमें डाल दिया है, जैसे आपका company का मीनिंग एंड introduction, फिर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ companies, फिर इनकॉर्पोरेशन ऑफ company, फिर प्रमोशन ऑफ company, फिर उसके बाद आपका एमओए एओए, फिर ऑल्टरेशन ऑफ एमओए एओए। बेटा ये भी बहुत जरूरी है कि हम इसको company law के साथ साथ ही पढ़ें, इसलिए सेटिंग अप का वो पोर्शन भी मैं ही डील करूंगा आपके साथ। तो मतलब मैं कंप्लीट company law की बात कर रहा हूं, मैं यहां पर सिर्फ और सिर्फ, क्योंकि कई बार क्या होता है, बड़ी प्रॉब्लम आती है जब हम directly straight away share capital chapter से स्टार्ट कर देते हैं तो स्टूडेंट को इससे पहले का पता ही नहीं होता, या पता भी होता तो किसी और teacher ने पढ़ाया होता है, तो हमें कई बार स्टूडेंट को वो दोबारा से पढ़ाना पड़ता है, तो वो अननेसेसरली की डबल मेहनत हो जाती है teacher की भी और स्टूडेंट की भी। दो बार उसको भी पढ़ना पड़ता है, दो बार teacher को भी पढ़ाना पड़ता है।
तो अब हमने क्या इसमें किया है कि company law पूरा का पूरा मैं ही डील करूंगा, जिसमें, अ, आपको जो सेटिंग अप का वो शुरू का जो पोर्शन है पार्ट ए, वो I will be taking up along with company law, ताकि पूरा का पूरा company law जो है वो हम एक साथ पढ़ें और हमें वो सब ट्रबल ना आए। आइए जी, अब हम स्टार्ट करते हैं, uh, with our first chapter, that is brief history of company law in India. इस चैप्टर में बेटा हमें बहुत डिटेल पढ़ना पड़ेगा कि कैसे companies act इंडिया में आया और अभी जो हम companies act 2013 पढ़ रहे हैं कैसे ये act इवैल्यूएट, अ, अ, कह सकते हैं इसका इवोल्यूशन हुआ, जैसे, अ, शुरू में क्या था, फिर कैसे कैसे इसमें और, अ, प्रोविजंस ऐड होते गए। आज जो इसका, अ, स्वरूप हम देख रहे हैं companies act 2013 का, ये कैसे इसका इवोल्यूशन हुआ, वो सब हमें इस, अ, ब्रीफ हिस्ट्री वाले चैप्टर में बेटा पढ़ना पड़ेगा। एक बात मैं आपको स्टार्टिंग से ही बता दूं, हम जो कुछ भी अभी इसमें पढ़ेंगे, अ, मैं, मैं आपके सामने पीपीटीज, अ, शेयर कर रहा हूं, आपको each and everything you have to write it down in your register so that you can have your notes. आपके पास नोट्स हो जाने चाहिए एंड में। ये जो कुछ भी हम पढ़ेंगे हम इसको, अ, बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, तो, अ, और स्टडी मटेरियल जो होगा हमारा वो बेस होगा जिसके हम बेस पे पढ़ेंगे, क्योंकि सब जानते हैं कि सर सब किताबें पढ़ने के बावजूद भी स्टडी मटेरियल तो एंड में पढ़ना ही पड़ता है, तो हमारा जो बेस होगा that will be study material. तो उसी के बेसिस पर हम ये सारा का सारा पढ़ेंगे और आप पाएंगे कि सर ये आपको स्टडी मटेरियल से भी जब आप इसको कंपेयर करेंगे तो आप पाएंगे each and every topic of the study material has been covered. So we will ensure this कि आपका स्टडी मटेरियल पूरा कवर होना चाहिए ताकि आप अच्छा स्कोर कर सकें अपने एग्जामिनेशन के अंदर। चलिए जी स्टार्ट करते हैं बेटा brief history of company law in India. अब सबसे पहला सवाल यह है कि सर हमारी कंट्री के अंदर ये companies act आया कैसे? तो आप सब जानते हो कि सर हमारी कंट्री के अंदर जो पहली company थी that was East India Company. तो और ये फर्स्ट company जो थी बेटा ईस्ट इंडिया company, आप सब जानते हो that it was founded in 1600 and it came in India in 1615. 1600 में इसे एस्टैब्लिश किया गया था इंडिया से ट्रेड करने के लिए। It is a British company, मतलब ब्रिटेन में बनाई गई थी। और उस समय पे company को इनकॉर्पोरेट करना एक बड़ा डिफिकल्ट टास्क था। अ, उस समय पे जो क्वीन थी वहां की, उससे परमिशन लेनी पड़ती थी and it was a very hefty task, बहुत लंबा टास्क था, उसमें बहुत टाइम भी लगता था, पैसे भी लगते थे। तो ये पूरी की पूरी company एस्टैब्लिश करी गई इंडिया में ट्रेड करने के लिए, ताकि ये company फिर इंडिया में आए और ट्रेड कर सके। ये company इनकॉर्पोरेट तो 1600 में हो गई थी, लेकिन इसको इंडिया में आते आते, अ, कदम रखते रखते, अ, 15 साल लग गए। 1615 में इट केम टू इंडिया। इसके दो तीन कारण थे। पहला कारण था समुद्री रास्ता जिसके थ्रू आना था, इसमें दो, एक दो साल का वक्त लगता है।
और दूसरा कारण था हमारी कंट्री के अंदर ब्रिटिशर्स के आने से पहले ऑलरेडी पोर्चुगीज हमारी कंट्री के अंदर व्यापार कर रहे थे। तो जो किंग्स थे वो ऑलरेडी उन पोर्चुगीज के साथ बहुत ज्यादा व्यापार कर रहे थे, तो इनको हम एंटर नहीं करने दे रहे थे अपनी मार्केट के अंदर, क्योंकि पोर्चुगीज जो थे वो उनको रो-, रोक रहे थे, जो ब्रिटिशर्स थे उनको आने से। उनको पता था कि अगर ये लोग इंडिया में आएँगे तो फिर इंडियंस इनके साथ व्यापार करेंगे, फिर इनको फायदा होगा और हमें फायदा नहीं होगा। तो हमारे राजाओं महाराजाओं को आ, आ, किस तरीके से उन्होंने आ, कह सकते हैं डिसीव किया, उनके साथ धोखा किया, और पोर्चुगीज और राजा आ, आ, इंडियन जो राजा थे उनके बीच में कैसे लड़ाई डलवाई और फिर पोर्चुगीज को आउट किया और कैसे वो इन किए। तो it is a long story, बहुत लंबी स्टोरी है, मैं उसमें नहीं पढ़ूँगा। तो आते आते से इनको पंद्रह साल लग गए। और सर फर्स्ट companies act जो इंडिया में सेटअप हुआ that was companies act 1850। वो पहला companies act था जो बेटा हमारी कंट्री में पास हुआ। एंड क्योंकि बेटा हमारे उस समय पर आ, हमारी कंट्री के ऊपर पूरा ब्रिटिशर राज हो चुका था, कह सकते हैं पहले तो हमारी कंट्री को ईस्ट इंडिया company ने कंकर किया, वो तो बाद में उस, उसने रानी को इंडिया सौंप दिया as a gift, they gifted India to the queen जब उनसे नहीं संभला तो। तो पहले हमारे ऊपर किसने राज किया सर? कई साल तक तो ईस्ट इंडिया company हमारे ऊपर राज करती रही। और ईस्ट इंडिया company ने फॉरेन के जितने Laws थे, जैसे ब्रिटेन में जो इंग्लिश Laws था companies act 1844, उसी के बेसिस पर उन्होंने इंडिया के अंदर भी companies act सेटअप कर दिया, that was companies act 1850। तो ये कौन से companies act पे बेस्ड था बेटा? इंग्लैंड के companies act पे बेस्ड था जो 1844 में बना था। इसके बाद बेटा शुरू में जब ये act आया तो इसके अंदर company को एक सेपरेट लीगल एंटिटी माना जाता था, लेकिन लिमिटेड लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट बेटा नहीं था। लिमिटेड लायबिलिटी का कॉन्सेप्ट बाद में एड ऑन किया गया companies act के अंदर। मतलब अगर मैं बात करूँ तो इनिशियली तो हमारे पास जो companies थी वो विद अनलिमिटेड लायबिलिटीज थी। तो the concept of limited liability in India was recognised for the first time in companies act 1857। तो सात साल के बाद उन्होंने एक नया companies act लेकर आए, companies act 1857, which was based on companies act 1856। तो जब जैसे जैसे इंग्लिश companies act में चेंज होता रहा, वैसे वैसे हमारे companies act में भी चेंजेस आते रहे। आप इसको नोट कर लेना, आ, अगर आपने नोट नहीं किया तो आप इसको पॉज करके एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और बाद में आराम से बैठ के इसको नोट कर सकते हैं। मैं आगे मूव कर रहा हूं। उसके बाद बेटा 1866 की अगर बात करें तो एक कंसोलिडेटेड act बना फॉर जिसके अंदर incorporation, regulation, winding up of trading companies and their associations, उनको कैसे इनकॉर्पोरेट किया जाएगा, क्योंकि पहले इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट था वो companies act में नहीं था। मैंने आपको बताया company को इनकॉर्पोरेट करने के लिए you have to take the permission of the queen, तो वो बहुत लंबा टास्क था। तो उसके अंदर अपने को एक इनकॉर्पोरेशन के कोई प्रोविजंस थे नहीं। तो जब इन्होंने इनकॉर्पोरेशन के प्रोविजंस डाले तो हाथों हाथ इन्होंने कुछ अथॉरिटीज भी बनाई जो उसको इनकॉर्पोरेट करेंगी। उन अथॉरिटीज को सेटअप किया गया और बहुत सारी चीजें की गई। वो 1866 में जाकर हुआ बेटा। तो कह सकते हैं जो डेवलपमेंट होना स्टार्ट हुआ वो 1866 से स्टार्ट हुआ। और this act was based on English Companies Act 1862। Certainly मैंने आपको बताया जैसे जैसे इंग्लिश companies act में चेंज होता था, इंग्लैंड के companies act में चेंज होता था, वैसे वैसे हम भी अपने companies act में चेंजेस करते थे। And the act of 1866 was recasted in 1882। तो 1882 में बेटा दोबारा से हमने उसको रिकास्ट किया to bring Indian Companies Act in conformity with English Companies Act 1862। तो करते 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 हम अपने act में भी चेंजेस करने लगे। And this act continued till 1913। तो 1913 तक बेटा हम इसी act को फॉलो करते रहे। एंड uh, उसके बाद इंग्लिश companies कंसोलिडेटेड act एक पास हुआ, दैट वाज 1908 के अंदर। तो फिर हमने भी 1913 के अंदर अपने companies act के अंदर चेंज किया। इनिशियली अगर मैं बात करूं तो बेटा companies act के अंदर 288 सेक्शंस थे, 4 शेड्यूल्स थे और प्राइवेट companies का कॉन्सेप्ट नहीं था। तो ये बात बड़ी ध्यान रखने वाली है कि सर शुरू की अगर हम बात करें, स्टार्टिंग की अगर हम बात करें, तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके की company होती थी, दैट वाज पब्लिक company, और प्राइवेट company का कॉन्सेप्ट नहीं था। प्राइवेट company का कॉन्सेप्ट तो बहुत बाद में डाला गया companies act के अंदर। तो बाद में सर 1936 की अगर हम बात करें तो बहुत हैवी अमेंडमेंट्स हुई जिसके अंदर बहुत सारे कॉन्सेप्ट को एड ऑन किया गया। बैंकिंग company का एक कॉन्सेप्ट उस समय पर डाला गया एंड बाद में इस कॉन्सेप्ट को रिमूव कर दिया गया। 1950 में इसको रिमूव किया गया क्योंकि उस समय पर 1949 में हमारे पास अपना इंडियन बैंकिंग companies act बन गया था। तो फिर हमने companies act से बैंकिंग company का कॉन्सेप्ट हटा दिया और अलग से एक सेपरेट act बना दिया। तो 1950 तक बैंकिंग company जो थी वो भी companies act से ही गवर्न होती थी। फिर अगर हम बात करें, इट मे बी नोटेड कि इंडियन companies act जो है वो इंग्लिश companies act से बहुत मिलता जुलता था, मतलब उसी को फॉलो करता हुआ था। तो जैसे जैसे इंग्लिश company, companies act में चेंजेस होते थे वैसे वैसे हमारे companies act में भी चेंजेस होते थे। इसी वजह से बेटा हम अब जब इंडियन companies act पढ़ते हैं तो हम बहुत सारे फॉरेन केसेस की भी रेफरेंस लेते हैं। जैसे हम सैलमन वर्सेस सैलमन की बात करते हैं, हम ली वर्सेस ली की बात करते हैं, और बड़े सारे केसेस है बेटा जो फॉरेन के केसेस हैं, लेकिन हम उनकी चर्चा अपने act में करते हैं। हम क्यों करते हैं सर ऐसा? क्योंकि सर हमारा act और उनका act is very closely associated with each other. जैसे जैसे उनके act में चेंज होते गए वैसे वैसे हम अपने act में भी चेंजेस करते गए। तो अब हम उनके act, उनके जो कोर्ट्स हैं, इंग्लिश कोर्ट्स ने जो डिसीजन पास किए उनको भी मानते हैं, हमारे ऊपर भी वो इक्वली एप्लीकेबल है। ठीक है, इसका भी एक बार बेटा स्क्रीनशॉट ले लेना अगर आपने नहीं लिया पॉज करके, तो मैं आगे मूव कर रहा हूं।
अब सर 1956 तक तो यही act चलता रहा, आ, लेकिन जो बिजनेस था वो कंप्लीटली चेंज हुआ। companies act 1913 तो चलता रहा, लेकिन आपको पता है 1947 में इंडिया को इंडिपेंडेंस मिला और उसके बाद हमने सोचा कि why not we should make another companies act जो अपना इंडियन companies act हो। तो government appointed a committee for that under the chairmanship of mister Kunwarji Hormusji Bhabha, जिसको, जिनको सी एच भाभा भी बोला जाता है। 25 अक्टूबर 1950, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आपको पता ही है, 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ, 26 नवंबर 1949 में संविधान बना। तो उसके बाद हमने सोचा कि हम अपने companies act में भी चेंजेस करते हैं और उसको कॉन्स्टिट्यूशन से इनलाइन करते हैं। तो उस कमेटी को हमने सेटअप किया और mister C H Bhabha, he was a very, I will say scholar at that time, बहुत पढ़े लिखे आदमी थे। और इन्होंने, uh, ये मिस्टर सी एच भाभा हैं, एक बार आप देख भी सकते हैं। सी एच भाभा उस समय के बड़े स्कॉलर थे और बड़े पढ़े लिखे व्यक्ति थे जिनको act के बारे में बड़ी समझ थी। तो इन्हीं की चेयरमैनशिप में एक कमेटी का गठन हुआ। आपको पता ही है जब भी कोई act बनता है तो पहले एक कमेटी बनाई जाती है, वो एक ड्राफ्ट बिल पास करती है, वो लोकसभा में पास होता है, फिर राज्यसभा में पास होता है, फिर प्रेसिडेंट की असेंट मिलती है और फिर वो act बिल जो है वो act बन जाता है। तो वो बिल बनाने के लिए जो कमेटी का गठन हुआ बेटा वो 1950 में हुआ और उसके जो चेयरमैन थे वो सी एच भाभा थे, इसीलिए कमेटी का नाम भी सी एच भाभा कमेटी रखा था। और इसने कंप्रीहेंसिव रिपोर्ट सबमिट करी थी 1952 में, which was introduced in parliament in 1953, जिसके ऊपर डिटेल डिस्कशन हुआ और फाइनली ये act 1956 में बना, जिसको नाम दिया companies act 1956, जो अभी रिसेंटली तक भी हम पढ़ते थे, 2013 से पहले हम वही act को फॉलो करते थे और पढ़ते थे। तो उस act को एक बहुत बड़ा act माना जाता था, हम मैमथ act कहते थे। मैमथ का मतलब एक सबसे बड़ा मैमल जो on earth we can say it is mammoth. वो पुराने जमाने में एक हाथी होता था, बालों वाला हाथी, आपने शायद देखा होगा, आइसेज मूवी में भी आपने शायद देखा होगा उसमें। तो इसको मैमथ act इसलिए बोलते थे क्योंकि बहुत बड़ा act था, 658 सेक्शंस थे, 15 शेड्यूल्स थे, 18 पार्ट थे। तो इतने बड़े act को इनको, इन्होंने बनाया और companies act 1956 को बहुत बार अमेंड किया। 1960 में, 62 में, 63, 64, 65, 66, 67, 69, 74, 77, 85, 88, 91, 96, 1999, 2000, 2002। दो जो मेजर चेंजेस हुए वो बेटा हुए एक तो 1991 में, जैसे आप जानते हो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन हुआ। तो जब लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, एलपीजी जब वो आया तो उसकी वजह से हमने बहुत सारी अपने act के अंदर चेंजेस किए। और दूसरा सबसे बड़ा चेंज हुआ बेटा 2000 के अंदर, जब हमारा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी act आया और सारी चीजें इलेक्ट्रॉनिक हो गई। मतलब इससे पहले तो सारी चीजें क्या थी, फिजिकली होती थी, तो उसके बाद जब इलेक्ट्रॉनिकली होने लगी तो फिर बहुत बड़े-बड़े चेंजेस आए। तो इतने चेंजेस करने के बाद नियरली अगर हम बात करें तो 24 टाइम्स हमने इस act को अमेंड किया।
और इतनी अमेंडमेंट के बाद हमें लगा कि नहीं, अब हमें एक नया act बनाना चाहिए, एक नया act ड्राफ्ट करना चाहिए। और उसके बाद फिर ये companies act 2013 की जो कह सकते हैं, अ, 2004, 2006 तक, अ, तो कुछ नहीं था, लेकिन 2006 के बाद we thought of making a new companies act जिसके अंदर सब कुछ चेंज कर दिया जाए। ठीक है, इसका भी आप एक बार बेटा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं आगे मूव कर रहा हूं। तो सर companies अमेंडमेंट act जो आया ना 2000 के अंदर, मैंने आपको बताया कि इसके अंदर मेजर चेंजेस हुए। Companies अमेंडमेंट act 2000 के अंदर मेजर चेंजेस हुए। क्या-क्या चेंजेस हुए आइए सर एक बार जरा बात करते हैं। जैसे minimum paid up share capital का जो कॉन्सेप्ट था उसको बढ़ा दिया गया। पहले minimum paid up share capital 10,000 थी, मतलब पुराने companies act की अगर हम बात करें तो minimum paid up share capital was only 10,000, लेकिन इसको बढ़ाकर 1 लाख और 5 लाख किया गया। प्राइवेट company की 1 लाख, पब्लिक company की 5 लाख। प्रेजेंटली अगर मैं बात करूं तो अभी minimum paid up share capital का कोई क्राइटेरिया नहीं है, तो आप zero paid up share capital से भी स्टार्ट कर सकते हो। फिर इन्होंने डीम्ड पब्लिक company का एक कॉन्सेप्ट चलता था कि अगर सर का एक पब्लिक company कुछ, अ, अ, क्या नाम है, एक प्राइवेट company जो है वो अगर गड़बड़ करेगी तो हम उसको डीम्ड पब्लिक company मान लेंगे, वो भी इन्होंने अबॉलिश कर दिया। फिर सेबी को कुछ पावर्स दी company के अंदर, लिस्टेड companies की सारी पावर हमने सेबी को दी। फिर इसके अंदर स्मॉल डिपॉजिट होल्डर्स का भी कॉन्सेप्ट हमने ऐड किया कि स्मॉल डिपॉजिट होल्डर्स को भी प्रोटेक्ट करना चाहिए। प्राइवेट प्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट दिया प्राइवेट companies को, अ, क्योंकि पहले प्राइवेट companies पब्लिक से पैसा नहीं ले सकती थी, लेकिन, अ, अ, उसको हमने रिस्ट्रिक्ट कर दिया, पचास से 50 लोगों से ज्यादा आप नहीं ले सकते, पहले कोई लिमिट नहीं थी। तो protecting the interest of small deposit holder, small deposit holders के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया, पहले उनका कॉन्सेप्ट ऐड किया और फिर उनके इंटरेस्ट को भी प्रोटेक्ट किया। फिर, अ, 10 करोड़ से ज्यादा अगर आप सिक्योरिटी इशू करते हो तो डिपॉजिटरी के थ्रू करोगे, शेल्फ प्रोस्पेक्टस और information memorandum, uh, equity share with differential voting right and postal ballot, ये सारे कॉन्सेप्ट अभी हम पढ़ेंगे जब हम companies act डिटेल में पढ़ेंगे, ये सारे कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। मतलब companies अमेंडमेंट act के अंदर बहुत बड़े-बड़े चेंजेस आए, बहुत मेजर मेजर चेंजेस आए। तो हमने सोचा, और अच्छा, companies अमेंडमेंट act 2002 के अंदर भी बहुत सारे चेंजेस आए। जैसे पार्ट नाइन ए एक पूरा का पूरा ऐड किया गया जिसको प्रोड्यूसर company बोलते थे, मतलब कई सारे प्रोड्यूसर मिलकर एक company इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। पहले ये सिर्फ कोऑपरेटिव सोसाइटी बना सकते थे, लेकिन companies act ने फिर इनको प्लेस दिया कि कोई बात नहीं, आप एज अ प्रोड्यूसर company भी इसको सेटअप कर सकते हो। तो एक नाइन ए डाला गया। फिर company ने, अम, company law बोर्ड को डिसॉल्व करने की बात हुई और एनसीएलटी को एस्टेब्लिश करने की बात हुई, नेशनल company law ट्रिब्यूनल। फिर national company law appellate tribunal को बनाने की बात हुई, जिसकी जो नेशनल company law ट्रिब्यूनल की अपील्स होंगी वो national company law appellate tribunal में जाएंगी। और, अ, बीआईएफआर अथॉरिटी थी एक, board of industrial and financial reconstruction, uh, sick and industrial, uh, sick industrial companies act एक act था, उसके अंदर ये अथॉरिटी थी बीआईएफआर, इसको अबॉलिश किया। एक और अथॉरिटी थी एएआईएफआर, उसको भी अबॉलिश किया। बीआईएफआर की सारी पावर एनसीएलटी को दी, हाई कोर्ट की सारी पावर एनसीएलटी को दी।
कुछ और ग्रेटर रोल company secretaries के लिए, प्रोफेशनल्स के लिए, chartered अकाउंटेंट्स के लिए कुछ डाले गए। और एक एनसीएलएटी की जो मैंने बताया एएआईएफआर, जो बीआईएफआर की एपेलेट अथॉरिटी थी, that is appellate authority to industrial and financial reconstruction, उसकी सारी powers national company law appellate tribunal को बेटा ट्रांसफर करी। तो इस तरीके से इन्होंने बहुत सारी अमेंडमेंट्स करी इस companies अमेंडमेंट act 2002 के अंदर। और फिर हमने सोचा कि क्यों ना हमें अपना एक अपना act बनाया। तो मेजर अमेंडमेंट जो हुई companies act, companies amendment act 2006 के अंदर हुई, जिसके अंदर डिन डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर को मैंडेटरी कर दिया था। जितने भी फॉर्म्स थे वो इलेक्ट्रॉनिकली जाएँगे, क्योंकि मैंने आपको बताया वो टू थाउजेंड के अंदर वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी act आ गया था, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी act आने के बाद सब कुछ इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक कर दिया। नोटिस सर्कुलर जो थे वो भी इलेक्ट्रॉनिकली जाएँगे, और कुछ वैल्यू एडेड सर्विसेज इन्होंने इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में स्टार्ट करी, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी act 2000 को अप्लाई किया इन्होंने, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स मेंटेन कर सकते हो, ये सब कुछ कर सकते हो। तो इतनी अमेंडमेंट्स जब हुई तो हमने सोचा कि क्यों ना एक ब्रीफ एक companies act 2013 बना लिया जाए। तो क्या किया गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बेटा एक कंसेप्ट पेपर एक्सपोज किया पब्लिक के अंदर इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से कि भैया हम एक companies act बना रहे हैं नया, और आप हमें अपने सुझाव दो। पब्लिक के लिए इन्होंने ओपन कर दिया, भैया आप इसको देखो ये कॉन्सेप्ट पेपर को और अपने व्यूज दो हमें। गवर्नमेंट को उम्मीद थी क्या लोग व्यूज देंगे, कोई ज्यादा व्यूज नहीं देंगे, लेकिन गवर्नमेंट हैरान हुई, लोगों ने बहुत सारे सजेशंस दिए, बहुत भारी सजेशंस मिले। जब गवर्नमेंट को इतने सजेशंस मिले तो गवर्नमेंट भी फिर इस तरफ सोचने लगी कि हमें companies act को चेंज कर देना चाहिए, हमें companies act के अंदर बदलाव कर देने चाहिए। तो एक कमेटी बनाई गई, जमशेद जिजी ईरानी कमेटी, जेजे कमेटी जिसको हम बोलते थे। आ, मिस्टर ईरानी एक बहुत बड़े आ, कह सकते हैं स्कॉलर थे और अपने टाइम के बहुत बड़े आ, कह सकते हैं विद्वान थे। इनको बहुत अवार्ड्स भी मिले उस समय पे, पद्म भूषण से इनको सम्मानित किया गया। ये एक इंडस्ट्रियलिस्ट थे और मेटलर्जी के अंदर, जो मेटल की साइंस होती है उसके अंदर ही वॉज स्कॉलर, और British iron and steel research association के को इन्होंने ज्वाइन किया। बाद में ये टाटा स्टील को इन्होंने ज्वाइन किया और चीफ पोस्ट पे ग्रेजुअली ये आ गए थे 2007 के अंदर, और 2007 में ही इनको पद्म भूषण अवार्ड मिला। बड़े अच्छे समझदार व्यक्ति थे। तो इन्हीं की आ, ए, कह सकते हैं चेयरमैनशिप के अंदर एक कमेटी का गठन किया गया सेकेंड दिसंबर 2004 के अंदर। और इसका काम क्या था कि sir it will advise the government for revision of companies act 1956। Companies act 1956 को रिवाइज करने के लिए इस कमेटी का गठन हुआ था। और इसका मोटिव क्या था कि सर वो जो पुराना act है ना 1956 वाला, पहली बात तो उसको सिंप्लीफाई करो और उसको इंटरनेशनल सिनेरियो पर एट पार लेकर आओ। क्योंकि पहले क्या था, जो 1956 था वो तब बनाया गया था जब हमारा लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन नहीं था। लेकिन ग्लोबलाइजेशन होने के बाद इंडिया एक कह सकते हैं ओपन इकोनॉमी बन गई, बहुत सारी कंट्रीज इंडिया में आने लगी। तो जो चीजें बाहर की कंट्री को परेशान करती थी वो थे हमारी कंट्री के laws, because they were very strict and they were very complex, बड़े कॉम्प्लिकेटेड Laws थे हमारी कंट्री के। तो उसको इंटरनेशनल लॉ से पार पे लेकर आने के लिए इस कमेटी का गठन किया गया। And committee submitted a comprehensive report on 2009। एक बिल इन्होंने पास पा, सबमिट किया लोकसभा में 2009 में, और जो कि थर्ड अगस्त को सबमिट किया इन्होंने। और 31 अगस्त 2010 के अंदर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी बनाई, जिसने companies बिल दोबारा से सबमिट किया कुछ अमेंडमेंट्स के साथ आ, 2012 के अंदर इसको रीइंट्रोड्यूस किया गया। उसके बाद जो बिल था वो लोकसभा में पास हो गया दिसंबर 2012 के अंदर, और राज्यसभा के अंदर 8 अगस्त 2013 के अंदर पारित हुआ, और 29 अगस्त को इसको प्रेसिडेंट की असेंट भी मिल गई। तो फाइनली ये act जो था ये पारित हो गया। और न्यू companies act जब आया तो बेटा इसमें 470 सेक्शंस थे, 29 चैप्टर्स थे और 7 शेड्यूल्स थे। तो ये एक नया companies act जो है ये फॉर्म किया गया। इस companies act के अंदर बहुत नए नए कॉन्सेप्ट्स डाले गए। अभी जो हम act पढ़ेंगे companies act 2013, इसके अंदर बहुत सारे नए नए कॉन्सेप्ट्स हैं। सर क्या क्या कॉन्सेप्ट है बेटा? सबसे पहली बात, एसोसिएट company का कॉन्सेप्ट इसमें डाला जो पहले नहीं था। सब चर्चा करेंगे, डिटेल करेंगे। वन पर्सन company का एक नया कॉन्सेप्ट डाला गया, स्मॉल company को इंट्रोड्यूस किया गया, डॉर्मेंट company का कॉन्सेप्ट डाला, वुमेन डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट डाला, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट। पहले इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट सेबी के अंदर होता था, security security exchange security exchange board of India. उसमें वो जो आपकी लिस्टिंग एग्रीमेंट होता था, तो लिस्टिंग एग्रीमेंट के अंदर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट था, वो जो कॉर्पोरेट गवर्नेंस का वो जो क्लॉज होता था उसमें था ये। रेसिडेंट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट ऐड किया गया, स्पेशल कोर्ट सेटअप करी गई, सेक्रेटेरियल स्टैंडर्ड्स को जो है कह सकते हैं अहमियत दी गई। फिर सेक्रेटेरियल ऑडिट इन्होंने अलाउ किया, class action, vigil mechanism, registered valuer, rotation of auditors, then corporate social responsibility का कॉन्सेप्ट डाला, क्रॉस बॉर्डर मर्जर्स डाले, प्रोहिबिशन ऑफ इनसाइडर ट्रेडिंग, बहुत सारे नए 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 कॉन्सेप्ट इन्होंने companies act 2013 के अंदर इंट्रोड्यूस किए। मतलब companies act 1956 के अंदर बहुत कमियाँ थी, उन सब कमियों को दूर किया और companies act 2013। अब जो हमारा ये act है बेटा, ये एट पार है विद इंटरनेशनल Laws, मतलब जो इंटरनेशनल Laws हैं अलग अलग कंट्रीज के, उनको देखते हुए इसको हमने एट पार किया। तो ये बेटा आ, हमारा आज का ये चैप्टर फिनिश हुआ, that is brief history of companies act. I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। इसी के साथ हम इस लेक्चर को यहीं पे स्टॉप करते हैं। अब हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर companies act का और company की introduction स्टार्ट करेंगे और बेसिक कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स उसके पढ़ेंगे। Thank you so very much. I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा।